हेलो दोस्तों, मैं आ गया हूँ अपनी यूट्यूब की पहली video लेकर। मैं करता हूँ लिविंग विंग्स को एक्सप्लोर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है atul chaudhary, आप देख रहे हैं DESI explorer। तो आज हम बात करने वाले हैं आर्थ्रोपोडा संघ से बिलोंग करने वाले centipede के बारे में, जिसे लोग सतपाद, गोजर, kankhajura और जानते हैं बहुत से नामों के साथ। ये स्थलवासी आर्थ्रोपोडा ज़मीन में बिल बनाकर पेड़ की छालों के नीचे रहते हैं। इनकी बॉडी बटी होती है बहुत सारे सेगमेंट्स में और सर पे पाए जाते हैं दो टेंटिकल। इनकी बॉडी के हर सेगमेंट में होते हैं दो पैर। पहले सेगमेंट के दो पैर ट्रांसफार्म हो जाते हैं दंश के रूप में, जिन पर होता है इनका वेनम। दुनिया भर में इनकी 8000 प्रजातियां पाई जाती हैं। इनके काटने से मनुष्य नामक जानवर मरता तो नहीं, पर काटने से होने वाला दर्द होता है बहुत ज़्यादा। अगर कोई व्यक्ति हो गया है centipede के बाइट का शिकार, तो वहाँ पर लगा सकते हैं हल्दी, काला नमक और घी का लेप। ये कर देगा centipede के वेनम को डिटॉक्सीफाई। कभी-कभी ये centipede घुस जाते हैं किसी मनुष्य के कान में, तो ऐसे में आप काला नमक और पानी का घोल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको कान में डालने से centipede निकल जाएगा बाहर और फिर आप इसे पकड़ कर कर सकते हैं चीन में एक्सपोर्ट। ये centipede मिल गया है मुझको अपने ही खेत में। मैं आपसे बोलना चाहूँगा सॉरी, क्योंकि, अम, ये video बन रही है थोड़ी सी सेकी, और इसका रीज़न ये है कि मैं यूज कर रहा हूँ अपना फ़ोन एक हाथ से और दूसरे हाथ में है ये स्टिक जिस पे ये centipede बैठा हुआ है, और आप इसको अच्छी तरीके से क्लियरली देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप इंजॉय करिए इस video में लिए हुए कुछ क्लोज शॉट्स के साथ। फ़िलहाल मैं छोड़ देता हूँ इस centipede को इसी जगह पे। अगर video पसंद आई तो कर दीजिए video को लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ जुड़ जाइए हमारी यूट्यूब फैमिली के साथ। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली video में कुछ नया लेकर, कुछ नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम दोस्तों।